कि कि है प्रेंट्स वंस अगें विलकम तो माई यूटूब चैनल ऑनली एजुकेशन इस विडियो पर बात करने वाला हूं आपका इंटेक फस्ट टुसेंट्वेंटी का फाइनल को टॉप के पारे मिंस एक्सेप्टेट फाइनल को टॉप क्या हो सकता है एं प्रेंट्स ओरी मैंने आपको 28 तारीक का था बड़ अनफार्शनली मैं दो दिन लेट हो गया ठीक है मैं वीडियो आफ्टर लेके आ रहा हूं तो यहां पर दिखिए मैंने सब कुछ आपका पूरा एंटुजर्ड इन्फॉर्मेशन जितना जितना रियल था ठीक है सब कुछ इन्फॉर्मे किसी कट आप से लेट है कि उसमें मैंने का था कि आप ऐसे करी किसमें कट आप अपने नंबर कमेंट कीजिए तो बात हुई कि उसमें काफी लोगों कापी अच्छा कासा सपोर्ट किया जैसे इन वास जांद मैंने कि एक बंदर four वहां पे ऐस से याँ होंगे पहले हमिता हो मतलब को इंसिडेंट या फिर आप किसी कोचिंग इस्टीट में हो ठीक है ऐसा तो हो नहीं सेकता कि आपको एक दूर नंबर आपको बारे में पता नहीं तो प्रेंट अब श्टार्ट करते हैं अपना वीडियो मैं आपके लिए वीडियो करने वाला हूं सो चलता है अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखते हैं क्या हो सकते हैं ठीक है उससे पहले आपको दिखा दूए जो को टॉप गया था फ्रेंट से अब क्या हो सकता है यह यहां पर डिसस करने वाला हूं सो प्लीज वेट और आपको बता दूँ कि मेरी आप से एक ही रिक्वेश्ट प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ठीक है मलब इतना आप करना और कापी टाइम लगा है बहुत आप लेट करें लेट करें आपने अठ सब्सक्राइब करना उसके बाद उस पर थोड़ा वारा एडिटिंग करना वीडियो को मैनेज करना ठीक है थोड़ा सा टाइम लगता है अदर्वास मैं कर जाकता हूं ठीक है और अब स्टार्ट करते हैं ठीक है एंड चलो पहले ऐसा करता हूं कि आपको कमेंट देखाता अब देखना कैसे नंबर कमेंट कि हैं ठीक है तो उसके बाद यहां पर दिखिए एक्स ग्रोफ 41.50 ठीक है 37.20 जिनका क्लियर रही हुआ उन्होंने बताया है जिनका नहीं भी हुआ उन्होंने बताया वही अच्छ है जैसे कि इन्होंने लिखा भी है कि फेसेकंड क्लियर ठीक है 39.75 पर मेरे इतने एक्स पर दिखिए उसके बाद यहां पर दिखिए बाई ने कितने सारों फोर फाइफ फाइफ लोग कमेट किया ठीक है ठीक है एंड वन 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 ठीक है एंड हां दिखिए अहां भई NCC का भी एक पूछ रहा तो थोड़ा से वेट करना प्लीज आपको मनलब सारे टाउट क्लियर हो जाएगे थोड़ा से वीडियो बड़ा होगा बट हो जाएगा ठीक है एक बाई आपसे आस कर रहा था तो तो टेंसल लेने कि कोई नीट नहीं आपको तो अब यह है आपका एक्स का ठीक है एंड वन वन ठीक है एक तो ठीक है एंड यहां पर पांच पे सेकंड क्लियर ठीक है आई गॉट इतने पता होंगे रियल में फेक नहीं करेंगा ठीक है हां बड़ एक्स ग्रूप का है मुश्टली जाता करके एक्स ग्रूप के हैं बड़ वाइग ग्रूप के भी कापी अच्छे का से हैं देगे वन टू त्री फोर फाइप सिक्स सेवन एट नाइन टेन तो भाई ने कई यह कपिल सिंग तरुआ दे इस टीटी होम ने भी कापी से एक दो तीन चार पांच छेए सिक्स टीक उसका फैसे के अपना भी कुछ वी बटाए उसके बादि के जितू भाई कितने हैं ठीक हैं यहां पर यहां पर सभी ने कापी अच्छे का से कमेंट की हैं ठीक हैं हर एक बंदे ने अपना अपना व्यू बताया मेरे कोडिंग कि इतना है और मेरे दोस्त का कितना है देखिए आप 40 मेरे दोस्त का 43 ठीक है एंद यहां पर तीन लोगों कि भाई ने बता है 3SG कानपुर से क्लियर है 45.9 आपको कॉई टेंसल नहीं है उसके यहां पर हर एक बंदे ने बता है कोई पी ऐसा बंदा नहीं है जो मनलब क्लियर जि उसमें क्या यूटूब खोला पोल पे क्लिक कर दिया ठीक है बट कमेंट करने मुझे लगता है टाइम और आप सब जानते हैं कि कमेंट तोगएदे कि यहां पर रहूल आठाओ ने भी अच्छे का से नंबर कमेंट किया यहां पर एक नहीं चार पांच बंदों के बारे में pricing करते हैं तो मैंने यहां पर निगिफस करते हैं इन उसके बाद मैंने किया है अब सो नेक्स चलता अबना है वीडियो पे अब दाइंडिये ओप फाइल उस ही से मैंने आड की पूरे कह ब carrot paling मैंने ऐपने निक्देर्ट हैं ठीकेमें आपने पास से कोई निलुँ उसमें लगा तक आप ही जितने pages थे उसका cross कराना और उस candidate के according थिक है मैंने वहाँ पर ऐसा जाके किया है अब देखना यहां पर एक बात आपको बता दो कि मैंने जो कंडिडेट लिया मैंने फेक कहीं से भी नहीं अपने पास से मैंने खुद मलब नहीं बनाए यह जो पीडिया फाइल थे आपका एक्स ग्रूप हो वाई ग्रूप हो दोनों ग्रूप का एड करके ही मैंने यह पीडिया फाइल बनाई थी मैंने यह पीडिया फाइल स इसा कुछ थे तो मैंने अल्मोस्ट लिख दिया 7000 and 4000 मतब थोड़ा सा इजी रहेगा ठीक है उसके यहां पर एक्स ग्रूप पर देखते थे एक्स ग्रूप पर जो कैंडिडेट थे ठीक है एक्स ग्रूप पर टूटल कैंडिडेट थे वह कितने थे इनका जुरूर मैंने एवरेज लिख दिया है अब समझ सकते हैं कुछ अगर 10-20 इदर उदर हो तो हो सकता है अधर्विस इतने ही थे इसका भी कलेक्शन करने में फ्रेंस थोड़ा सा टाइम लगता है कि एक्स ग्रूप किनों कितने कालिफ हो आई क्वालिफाई किया है थोड तो है क्या संता है बॉनेशन हो गया बैंगलोर अब यहां मैं वेपल पूर हो गया और हो गया विलगाँ हो गया हो यहां पर बैरकपुर हो गया यहां पर मैंने साहर जगा कि यहां के रिव्यू भी थी है ठीक है तो टोटल रिपोर्टिंग कितना था 300 अवलेबल कितना था फ्रेंट्स हर एक सेंटर पर अनुष 40-45 तो अब अपसेंट रहा है ठीक है आप सभी को पता होगा ठीक है तो यहां पर बात को 10% रहे नहीं रहे मैंने मेरे कोडिंग यहां पर माली जी 300 के रिपोर्टिंग था ठीक है एंट 40 अब देखें 10% एंट 40 एक बात बता दूं आपको कि जैसे कि 10% मैं यहां पर यह बता रहा हूं कि प्रजेंट नहीं रहे जैसे कि 100% मैंने 300 थे पर 50 अनौल वेरे मेरे कोडिंग 10% वहां पर आउट हो गए मतलब आई ही नहीं फेसेंट देने उसके बाद दूसरा 40% फेसेंट में आउट हुए अब मेरे कहने का मतलब है कि टोटल रिपोर्टिंग कितने थी 300 ठीक है अब 300 में से उन केंडीड को भी लगा के जिनके मार्क मतलब की मार्क चाहें जितने भी हो ठीक है उससे मतलब नहीं करा है बड़ यहां पर जिसे फिप्टी पर से टोटल और जो नहीं भी आए उन्हें लगा के टोटल फेस सेकंड पर जो आउट होने तीन सु की रिपोटिंग में डेट सो से 140 से 150 को जरूर मेडिकल डेट मिली है आप लोगों पता भी होगा है तो नेक्स्ट यहां पे देखने पे पचाहिं लिए 300 तो पर नहीं आए आप बची किने 200 तो भी सेटेट पर ओटे ही थे तिक है ना जैसे कि आप 50 50 40 50 तो पर उसके बाद 20-50 पर आउट हो गए तो पर यह जाते थे ते तो बने अलमोट हमलों अब टोटल केंडिडेट जो लेप बच्चे मलब जो फेसेकंड यून ने क्लियर क्या मेरे कॉर्णिंग थी कि वह पहले तो मलब फिक्स तो है नहीं आपको कुछ पता नहीं होगा बट यहां पे दिखें मेरे कॉर्णिंग जो टोटल केंडिडेट बच्चे है फाइब फाइब जिरो टुशिक जरो जरो मालब फच्पन सो से चैजर के बीच में ठीक है एकसेप्टेड आउट इन मेडिकल एक बात बता दू कि इंटेक फर्स्ट पर जो इंटेक फर्स्ट क्या मालूं इंटेक सेकंड नाइटीन के अभी जो फाइनल को टॉफ आइए मेरे कैंडिडेत przew मेरें फाइनल में पर नाम आया थो में इसके कि यह मैंसे 2,5 कि अंदिडेट कापी होतें 252 तो वह थे उसके बाद आप वह प्गए adheroke के बाद माली जी कि यह 352 कंडिडेट वो थे जिनके नंबर 32.25 के ऊपर थे ठीक है और यह लोग मेडिकल में गहे थे फेसे कंड क्लेर के मेडिकल में गहे थे बट मेडिकल फिट नहीं कर पाया और माली जी इस से कम इस अब 32.25 से कम कितने कैंडिडेट होंगी कि कट आप कितना गया था आपको पता होगा 27.25 पांच नंबर कट आप बढ़के गया ठीक है तब जाके चार सो कैंडिडेट आपका उस लिस्ट में थे जो और फिट एन अपसेंट थे ठीक है तो मैंने आप आप आर्ट सो कैंडिडेट और आउट कि हैं क कि पांच नंबर में कम से कम हर एक नंबर की बीतर चार पार्ट होते हैं आपको पता होगा 25.50 तो पांच नंबर में अगर डिवाइट को हैं तो ट्वंटी प्रट्स ऐसा नहीं होगा कि आर्ट सो कंडिडेट ना हो ठीक है ना आइधिंग पक्का होंगे श्योर होंगे ठीक ठीक है अगर बिलीव नहीं देख लेना मैंने एक वीडियो भी दिया था उसमें जितने कंडिडेट आज अच्छे थे उन्होंने जो फाइल भी दिया था मलब इंडियन एर्फोर्स ने जो अपना मलब डाक्युमेंट टाइप में दिया तो जो मलब रिजल दिया तो उस प कितने बचेंगे 45,000 4500 से 4700 के बीच में तो अब इसके बाद अगर मेडिकल कभी मैंने आप एक्सेप्टेर अटा दिया उसी एक्सेप्स करते हैं अब यहां पर डिसक्स करते हैं अब जो एक मैंने एर्फोर्स कोई वैकेंसी फिक्स नहीं करता कितना वैकेंसी रहेगा ठीक यहां पर एक बात आपको बता दू कि अल्मोष्ट पहले जो होता था जब एक ही होता था उसमें 7000 वैकेंसी होता था ठीक है बट अब दो पार में करते हैं ठीक है मैंने भी यह उसी एक्कॉर्डिंग किया है जिससे कि इंटेक फर्ष्ट रदूस होजन नाइंटीन पे फाइनल जो सेलेक्ट हुए थे कंडिडेट वह 346 ठीक है उसी एक्कॉर्डिंग यहां पर जो वैकेंसी रहता है मेरे कॉर्डिंग 335 के बीच में ठीक है अब उसके वाद आपको करना क्या है फाइनल में आउट होने वाले कंडिडेट अल्मोष्ट अम मेरे कॉर्डिंग य ठीक है तो अब उसके कॉर्डिंग कट आप क्या हो सकता है में मलब में पॉइंट सॉरी ठीक है ना तो यहां पे जो कट आप में जो में पॉइंट उस पर डिसक्रस करते हैं ठीक है थोड़ा से मिलब बड़ा हो रहा है बटने मैंने बढ़ी विलकुर जैनल सी वाला है तो यहां पर एक्सफ उर्प कर डिसक्रस करते हैं एक्स ग्रूप कर देए इनिशियल कर गया वह इंडियन एयर फोर्स की तरफ से जो कर डूप गया वह गया 36.25 इहां पर मेरे कोडिंग को टॉप रहने वाला है वह 38.50 to 39.00 अब वहीं एक्स ग्रूप पर इस एक ग तॉप था वो गया था 27.75 ठीक है एंड इस बार जो गया है 36.25 में इस पूरे नौ नमबर बढ़ गया है नौ नमबर बहुत होते हैं ठीक है नौ नमबर बहुत होते हैं पहले से नौ नमबर बढ़ गया है अब मलत अगर बात कुरो फाइनल पर जिसने कि 27.2 कुछ था 27.75 था और जो फाइनल में कट आप गया था पीसल में वह गया था 32.25 में वहां पर पूरे पूरे चार नंबर साड़े चार नंबर बढ़ गए थे बट यहां पर पहले से इन नंबर बढ़ गए तो आप 39 से 38 वाले लेवल पर हैं अब दो 37 से 38 वाले में अपने बताया भाई इससे कम भी रह सकती से ज्यादा भी रह सकती है बट मेरे तुम्हें अल्मोस्ट 500 ऐसे मिलेंगे जिनके 42 के उपर मार्क सेक्शन में कमेंट किये गए ठीक है तो जाके उसे पॉइंड लेना अगर आप कोई डाउट हो ठीक है अब एक्सेप्टेट की बात कर लो यहां पर तो मेरे एकॉर्णिंग 38.50x का और यहां पर 39.00 अब भाई 38 से 39 इसी बीच में आपका पक्का रहने वाला है यह 39.25 इनकी होगा 38.50 से 38.25 जरूर हो सकता है ठीक है एंड 38 से कम भी नहीं रहने वाला यह भाई आप याद रखना है ठीक है एकसेप्टेड वह 38.50 तो 39.00 ठीक है अब यहां पर अगर 38.25 भी है आपके तो आप मतलब टेंसर मत लेना ठीक है मैंने बताया मतलब मेरे सिंस के अकॉर्णिंग इतना रह सकता है आपको एक्स का ठीक है अब इससे जादा तो मेरे सिंस के अकॉर्णिंग नहीं जाने वाला क्योंकि पहले से इतना जादा जाए चुका है और मैंने यहां पर तीन नमबर अल्मूस्ट बढ़ा दिये हैं तो तीन नमबर के भीता थे कि पॉइंट 25.50.75 पॉइंट आप समझ सकते हैं ना चार पार्ट में डिवाइड होता है उसके बाद यह तो एक्स ग्रूप कर रहा होता है बट हो जाता है अगर आपके अच्छे खासी नमबर है ठीक है अब बात कर लेता हूं यहां पर वाई ग्रूप की तो यहां पर टोटल मार्क्स के अगर बात कुरूं जो फाइनल मतलब इंडियन एर फूश कितब से इनिशियल मार्क्स जो थे वो थे 37.25 बट यहां मेरे का मतलब है कि अगर आपके 40 नमबर है तो आप बिल्कुल 100% जोन में बट यहां पर 39.75 39.25 भी नमबर है ना तो आप मनदब मनदब ऐसा नहीं कि वीक जोन पे आप 100% मेरे रिचेंस के अकॉर्डिंग आप 100% जोन में हैं क्योंकि वाई ग्रूप का कट आप लास्ट टेम भी देखू तो पहले अच्छा कासा गया था उसके बाद 32.25 गया था उसका दो नमबर ही के वाल इंप्रेज हुआ था तो इस बार भी उतना ही रहने वाला है क्योंकि इस बार प्रिवेस टाइम के एच् टॉप मेरे सेंस कर रहने वाला है बोट आप क्या थिंग करते हैं यह बता दे ना ठीक है अब आपको क्या लएक्स न थे एक्स ग्रूप को चो बैने बता रहने वाला था इस ग्रूप फिका करते हैं और वीडो को पसंदाफ प्लीज बीडो लाइक करना सेर करना अंद यू इन नेक्स्ट वीडियो सो बाबाई जय इन जय बारत वंदे मात्रम एंड अहां एक्सेप्टेट को अपने कॉर्डिंग आपके क्या हो जुकता है यह भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना बाबाई